नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, हाजिर हूँ आपके सामने bstc exam का एक और मॉडल पेपर लेके। ये हिंदी का मॉडल पेपर है, इसमें बिल्कुल हम bstc के एग्जाम पैटर्न पर आधारित तीस क्वेश्चन देखेंगे। कुल इकतीस क्वेश्चन मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। एक क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट करके बताना है, बाकी तीस क्वेश्चन का आंसर मैं इसी वीडियो में आपको बताऊंगा। तो आपको वीडियो अंत तक देखना है, आपकी तैयारी का भी एक तरह से सटीक अनुमान लगाना है कि मेरे को इनमें से कितने क्वेश्चन आ रहे थे। तो देखिए, बिना आपका समय खराब किए अगर शुरू करें वीडियो, पहला क्वेश्चन देखें तो क्या कह रहा है अपना पहला क्वेश्चन, जिनका मन किसी दूसरी ओर हो वाक्यांश के लिए प्रयुक्त एक शब्द क्या हो जाएगा अपने। तो इस वाक्यांश के लिए अपने एक शब्द क्या हो जाएगा अपने, किंकर्त व्यविमूढ़ या फिर दुविधामय, अन्य मनस्क या फिर चंचल। इसका आंसर क्या करना है आप सभी को कमेंट करके बताना है। ये आपका क्या है, होमवर्क है। इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है। क्या है क्वेश्चन, जिनका मन या फिर जिसका मन किसी दूसरी ओर हो उसके लिए वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या हो जाएगा। इसका आंसर आप कमेंट करके फटाफट से बताइए। तो देखिए क्वेश्चन सेकंड क्या कह रहा है अपने, बहुत अधिक समय से चला आ रहा रिवाज वाक्यांश के लिए प्रयुक्त एक शब्द निम्न में से कौन सा है। तो देखिए जो बहुत समय से रिवाज चला आ रहा है उसको क्या कहते हैं अपने, परंपरा, रूढ़ी, लोकाचार या फिर सभ्यता, क्या कहते हैं उसे। तो देखिए बहुत समय से जो रिवाज चला आ रहा है उसको कहते हैं अपने रूढ़ी। ऑप्शन सेकंड हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। ऑप्शन बी इसका एकदम सही आंसर है, बी एकदम रूढ़ी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है, नम्रता पूर्वक याचना वाक्यांश के लिए प्रयुक्त एक शब्द क्या हो जाएगा अपने, कमेंट करके फटाफट से आप इसका आंसर बता सकते हैं। क्या हो जाएगा इसका आंसर, नम्रता पूर्व याचना अगर करी जाए तो उसे क्या कहते हैं, अनुरोध, प्रार्थना, निवेदन या आग्रह, क्या कहते हैं उसे। तो देखिए नम्रता पूर्व याचना अनुरोध कहलाता है। ऑप्शन ए हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। क्या कहलाता है अपने, अनुरोध कहलाता है। क्वेश्चन फोर है, निम्न में से इस शब्द में ओला प्रत्यय है, किस शब्द में ओला प्रत्यय है अपने, बोला, सपोला, तोला या फिर गोला, क्या हो जाएगा इसका आंसर। तो देखिए ओला प्रत्यय की अगर बात करें किसमें अपने, सपोला में हो जाएगा अपने ओला प्रत्यय। देखिए बोला, तोला और इसमें अपने क्या है, कोई प्रत्यय नहीं है अपने। इसमें क्या है अपने, सपोला में सांप धन ओला सपोला ये होता है अपने ओला प्रत्यय। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से यह शब्द प्रत्यय से नहीं बनाए, कौन सा शब्द अपने प्रत्यय से नहीं बनाए, भिखारी, भिक्षुक, पौत्र या फिर अमात्य, क्या हो जाएगा इसका आंसर। देखिए भिखारी में अगर बात करें तो आरी प्रत्यय है, आरी। भिक्षुक में अगर बात करें तो इसमें कौन सा प्रत्यय है, उक प्रत्यय है। पौत्र में अगर बात करें तो देखिए पुत्र के बाद अगर अप्रत्यय जोड़ दे तो ये पौत्र बन जाता है। तो देखिए अमात्य हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। देखिए आपको थोड़ा सा ब्लर दिख रहा होगा तो वीडियो की क्वालिटी बढ़ाकर आप तीन सौ साठ कर दीजिए, उसमें अच्छे से दिख जाएगा ये आपको।
तो देखिए इसमें अगर बात करें तो अपना ऑप्शन डी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अमात्य में अगर बात करें तो इसमें कोई प्रत्यय नहीं है, और इसमें अब अगर उपसर्ग की बात करें, उपसर्ग तो अपने अउपसर्ग है इसमें, और अपने मात्य इसमें मूल शब्द हैं। तो आप ध्यान रखें इसमें प्रत्यय नहीं है, बाकी सभी में प्रत्यय ही है। तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन सिक्स है, सैनिक शब्द में कौन सा प्रत्यय है? क, इक, इक या फिर नी, निक। क्या हो जाएगा इसका आंसर? सैनिक की अगर बात करें तो इसमें अपने सेना धन इक सैनिक होता है अपने, तो ये एक प्रत्यय हो जाएगा अपने, ऑप्शन बी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। क्वेश्चन सेवन है, किस शब्द में अधि उपसर्ग नहीं लगा है? अध्यादेश, अधिपति, अधिग्रहण या फिर अधोमुख। क्या होगा आपके हिसाब से इसका आंसर? फटाफट से आप कमेंट करके बताइए। अधि उपसर्ग किसमें नहीं लगा है अपने? अध्यादेश। तो देखिए अध्यादेश में अगर बात करें तो इसमें क्या होता है अपने? अधिधन आदेश ये होता है अपने, अधिधन आदेश अध्यादेश ये होता है अपने। इसमें संधि होकर अपने क्या बन जाता है? अध्यादेश बन जाता है। तो देखिए इसमें अपने अधि उपसर्ग बिल्कुल हैं, अधिपति में भी अपने अधि उपसर्ग हैं, अधिग्रहण में भी अपने सीधा सा दिख रहा है ये अधि उपसर्ग है, लेकिन देखिए अधोमुख में अपने अधि उपसर्ग नहीं है, इसमें ऑप्शन डी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। इसमें अध उपसर्ग है, अध मुख, अधोमुख, तो ऑप्शन डी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। इसमें अधि उपसर्ग नहीं है, ये सही आंसर है अपने। क्वेश्चन एट है, निम्न किस शब्द में अनु उपसर्ग नहीं लगा है? तो किसमें अपने अनुपसर्ग नहीं है? अन्विति, अन्वेषण, अनंत या फिर अनुज्ञा। क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए अन्विति में अपने अनुपसर्ग हैं, अनुदन ईक्षण, अन्वेषण, अनुदन एषण, अनुदन एषण होता है इसका संधि विच्छेद अगर करें तो इसमें भी अपने अनुपसर्ग हैं। अनंत में अपने अनुपसर्ग नहीं है, अनुज्ञा में भी अपने अनुपसर्ग है। अनंत की अगर बात करें तो इसमें कौन सा उपसर्ग है? अपने अनुपसर्ग है, अन। कौन सा उपसर्ग है? अपने अनुपसर्ग है। अन धन अंत होता है इसका अगर देखिए शब्द तो जो, जो बनकर अपने क्या बनता है? अनंत बनता है। तो इसमें अपने अनुपसर्ग है, बाकी सभी में अपने क्या है? अनुपसर्ग है। तो ऑप्शन सी ही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नाइन है, किस शब्द में सम उपसर्ग नहीं लगा है? देखिए उपसर्ग प्रत्यय ऐसे करके आपके हिंदी के कुल ग्यारह बारह टॉपिक हैं। टोटल टॉपिक अगर बात करें तो बारह या फिर तेरह टॉपिक हैं आपके कुछ Bstc एग्जाम में अगर बात करें तो। तो देखिए सभी टॉपिक से मैंने इस वीडियो में क्वेश्चन शामिल किए हैं, पूरे तीस क्वेश्चन हूबहू एग्जाम पैटर्न पर आधारित हैं आपके। तो देखिए सम उपसर्ग किसमें नहीं है अपने? समर्थ, संतोष, संस्कृत या फिर सज्जन।
तो देखिए समर्थ में अगर देखें तो अपने इसमें समधन अर्थ समर्थ होता है, ये सम उपसर्ग है। संतोष में भी समधन तोष, ये इसका संधि विच्छेद है तो इसमें भी है। संस्कृत में भी अपने सम उपसर्ग है, लेकिन देखिए सज्जन की अगर बात करें, सज्जन अगर आप संधि विच्छेद करके देखें तो भी देख सकते हैं इसमें सत धन जन होता है, सज्जन जन, ये व्यंजन संधि का उदाहरण होता है। तो सज्जन इसमें क्या है अपने, इसमें अपने सम उपसर्ग नहीं, इसमें सत उपसर्ग है, स और आधा त, ये वाला उपसर्ग। तो ऑप्शन डी इसका एकदम सही आंसर है। क्वेश्चन दस है, निर्मिमेष शब्द में कौन सा उपसर्ग हो जाएगा अपने निर्मिमेष में? निर, नी, निह और निस। क्या होगा इसका आंसर? फटाफट से आप कमेंट करके आंसर बताइए इसका। निर्मिमेष में अगर बात करें तो इसमें नीर उपसर्ग है, कौन सा अपने? नीर उपसर्ग। Option A is correct answer. Question eleven है, किस उदाहरण में तत्पुरुष समास है? स्वरचित, स्त्री पुरुष, पुरुष, चक्रपाणि या फिर निशाचर। क्या होगा इसका आंसर? तो देखिए तत्पुरुष समास की अगर बात करें तो चार ऑप्शन आप ढंग से देखिए। तो देखिए क्या हो जाएगा इसका आंसर। देखिए चार ऑप्शन की अगर बात करें तो देखिए स्वरचित में अगर देखें तो स्वयं के द्वारा रचित हैं जो, उसको बोलते हैं अपने स्वरचित। तो यहाँ पर क्या आ रहा है अपने के द्वारा आ रहा है, के द्वारा, स्वयं के द्वारा रचित है जो, तो अपने क्या है ये कारक का लोप हो रहा है इसमें, तो यही अपने क्या है तत्पुरुष समास का उदाहरण है। और देखिए दूसरी अगर बात करें स्त्री पुरुष, तो स्त्री पुरुष में अपने क्या है स्त्री और पुरुष आता है इस प्रकार, यानी कि द्वंद्व समास का उदाहरण है ये द्वंद्व का। चक्रपाणि, चक्रपाणि किसे कहते हैं अपने? चक्र है पानी में जिसके, यानी कि शिव विष्णु की बात हो रही है अपने, कोई तीसरा ही अर्थ निकल रहा है तो ये अपने बहुव्रीहि समास का उदाहरण है। निशाचर की अगर बात करें तो इसमें भी क्या है अपने निशा यानी कि क्या होता है रात्रि, रात में जो भ्रमण करता है, चर मतलब भ्रमण करना, उसको बोलते हैं अपने राक्षस, भूत, उनको बोलते हैं अपने। तो इसमें अपने कौन सा समास है? इसमें भी अपने बहुव्रीहि समास का उदाहरण है। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? स्वरचित में अपने क्या हो जाएगा? तत्पुरुष समास हो जाएगा। देखिए हमें केवल आंसर ही नहीं देखना है, आंसर के साथ साथ पूरी डिटेल में हमें पढ़ना है, हर एक ऑप्शन का देखना है, तब जाकर आपको अच्छा लगेगा। तीस क्वेश्चन में आपके सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन क्लियर हो जाएंगे, तो आपको एक तरह से अच्छा लगेगा और आपके थोड़ा नॉलेज भी बढ़ेगा। किस उदाहरण में बहुव्रीहि समास है? गोबर गणेश, नीलकंठ, धर्मभ्रष्ट या जलयान। क्या हो जाएगा इसका आंसर? देखिए नीलकंठ में हो जाएगा अपने क्या बहुव्रीहि समास। बहुव्रीहि समास क्या होता है अपने? कोई तीसरा विशेष अर्थ निकलता है जिसको, जैसे नीलकंठ की अगर बात करें, नीला है कंठ जिसका, यानी कि कौन है अपने? भगवान शंकर की बात हो रही है अपने, शिव शंकर की बात हो रही है अपने, तो अपने ये क्या हो जाएगा? बहुव्रीहि समास का उदाहरण हो जाएगा। धर्म भ्रष्ट में अगर बात करें तो धर्म से भ्रष्ट, जलयान तो जल से बना हुआ, सॉरी जल पर चलने वाला जो यान है, विमान है, उसको बोलते हैं। तो ये दोनों क्या है अपने तत्पुरुष समास के उदाहरण है। ऑप्शन बी क्या हो जाएगा अपने, ये हो जाएगा अपने बहुव्रीहि समास का उदाहरण। क्वेश्चन तेरह है, निम्न में से पदारूढ़ शब्द का समास विग्रह क्या हो जाएगा? पदारूढ़ शब्द का समास विग्रह क्या हो जाएगा? पद पर आरूढ़, पद का आरूढ़, पद के लिए आरूढ़ या फिर पद से आरूढ़। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? देखिए पदारूढ़ का मतलब क्या होता है अपने, यानी कि पद पर जो अभी आरूढ़ है, पद पर जो भी है वर्तमान में, जैसे प्रधानमंत्री पर पदारूढ़ कौन है अपने, नरेंद्र मोदी, तो पद पर आरूढ़ हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। इसमें भी अपने तत्पुरुष समास है। कौन सा अपने तत्पुरुष समास। ऑप्शन कौन सा सही है? ऑप्शन ए सही है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन चौदह है, विसर्ग संधि का उदाहरण कौन सा है? तो देखिए सभी ये हरिश्चंद्र दे रखे हैं, इसमें क्या है अपने शुद्ध शब्द कौन सा है? हरिश्चंद्र की अगर बात करें तो ऑप्शन वन हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। हरिह धन चंद्र इसका संधि विच्छेद होता है, इसमें विसर्ग संधि का उदाहरण है ऑप्शन वन। सच्चिदानंद का विच्छेद क्या हो जाएगा अपने, सच्चिदानंद का, तो देखिए क्या हो जाएगा इसका आंसर। देखिए इसमें अपने बात करें तो व्यंजन संधि है। कौन सी संधि है अपने? व्यंजन संधि है। और सत धन चिदानंद होता है, लेकिन चिदानंद का भी इसमें संधि विच्छेद करके दे दिया है अपने चीत धन आनंद। चिदानंद का क्या होता है अपने? चीत धन आनंद होता है। तो सत धन चीत धन आनंद ये होता है अपने सत सच्चिदानंद का संधि विच्छेद। तो ऑप्शन ए हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। और यहाँ ऐसे भी आ सकता है सत धन चिदानंद भी आ सकता है, तो अपने ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन सोलह है, स्वागत का सही संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? स्वागत का आप भी कमेंट करके बताइए। काफ़ी चीर परिचित क्वेश्चन है, कम से कम सौ बार हर अलग अलग एग्जाम में भारत में रिपीट हो चुका है ये क्वेश्चन। तो देखिए स्वागत की अगर बात करें तो ये अपने सुधन आगत होता है, आपको देख नहीं रहा होगा, ये देखिए सुधन आगत हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। सु, सु में अगर बात करें तो ऊ का साउंड आ रहा है और ऊ के बाद अपने विजातीय स्वर है तो उसका क्या बन जाता है अपने व बन जाता है व, और ये आए आगे तो व का क्या हो जाता है वा हो जाता है। और आगे ये सु में से अगर ऊ निकाल दें तो ये आधा स बनता है, आधा स में अगर वा जोड़ेंगे तो स्वा हो जाएगा और आगे गत। तो स्वागत ये अपने यण संधि का उदाहरण है। कौन सा अपने यण संधि का उदाहरण है। थोड़ा डिटेल में अगर आप पढ़ना चाहें तो बुक में पढ़ कर आना, पढ़कर अगर आप किसी भी टॉपिक को अगर आप पढ़ के इनके क्वेश्चन करेंगे तो आपको एक अच्छे से समझ में आएंगे और आपको एक तरह से आपके अधिकांश क्वेश्चन सही होंगे तो आपको भी अच्छा लगेगा। क्वेश्चन सत्रह है, अंधों में काना राजा, इसका अभिप्राय क्या है? देखिए लोकोक्ति मुहावरे के आपके तीन से चार क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं, तो इनका क्या हो जाएगा इसका आंसर? अंधों में काना राजा। तो देखिए एक आंख वाला, कहीं कहीं तो अपने सीधा अर्थ निकाल देते हैं। काना राजा का मतलब क्या है? काना का मतलब क्या होता है? एक आंख वाला। ये तो सभी को पता है। सीधा अर्थ हमें नहीं निकालना है, इसका भावार्थ निकालना है हमें, भावार्थ। तो देखिए अंधों में काना राजा की अगर बात करें तो क्या होगा? एक आंख वाला नहीं होगा, अल्पज्ञ की पूजा नहीं होगा, काने को राजा बनाना ये भी नहीं होगा, अज्ञानियों में अल्पज्ञ की मान्यता होना, ये हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अज्ञानी अगर कोई है, बहुत सारे अज्ञानी है, तो जिसमें थोड़ा सा ज्ञान है उसको भी एक तरह से श्रेष्ठ माना जाएगा। जैसे कोई गुणहीन व्यक्ति है, उसमें थोड़ा गुण वाला व्यक्ति भी क्या है, श्रेष्ठ व्यक्ति होता है। जैसे आप अपने गांव का उदाहरण ले सकते हैं, कई सारे अनपढ़ लोग होते हैं और उसमें अगर दसवीं पास बंदा भी है, बहुत सारे अनपढ़ लोग बैठे हैं, तो दसवीं पास वाले को क्या है, मान्यता थोड़ी ज़्यादा मिलेगी कि ये पढ़ा हुआ है, हम सब अनपढ़ हैं। तो क्या है अपने अंधों में एक काना राजा, यानी कि अज्ञानियों में अल्पज्ञ की मान्यता होना, ऑप्शन सी। क्वेश्चन अठारह है, रंगा सियार होना का अर्थ यह है अपने कपटी होना, रंगीन होना, मनचला होना, या फिर इनमें से कोई नहीं। रंगा सियार होना का मतलब क्या है अपने, क्या हो जाएगा इसका आंसर? कपटी होना, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन उन्नीस है, एक आंख से देखना, इस मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा अपने? एक आंख से देखना, काना होना, अंधा होना, समभाव से देखना, या फिर पक्षपात करना। देखिए बहुत सारे एक आंख से देखना मतलब कर रहे होंगे काना होना, जो एक आंख से देखता है काना होता है। अरे भाई सीधा अर्थ नहीं निकालना है हमें, हमें क्या करना है, इसका भावार्थ क्या है, इसका भाव क्या है अपने, वो निकालना है। तो देखिए एक आंख से देखना मतलब समभावना से देखना, यानी कि सभी को एक ही नज़रिए से देखना, किसी से पक्षपात नहीं करना, उसका मतलब होता है। समभाव से देखना हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। काना होना भी नहीं होगा, अंधा होना भी नहीं। देखिए अंधे और काने में क्या फ़र्क है ये भी आपको पता होगा अच्छे से। अंधा तो वो होता है जिसको बिल्कुल भी दिखाई नहीं देता है, और काना का मतलब क्या होता है, जो एक आंख से दिखाई देता है, एक आंख से उसको नहीं दिखाई देता है, उसको बोलते हैं काना। क्वेश्चन बीस है, जैसे नागनाथ वैसे ही सांपनाथ, इस लोकोक्ति का क्या अर्थ हो जाएगा आपने? दो सज्जनों में समानता होना, गुरु शिष्य में समानता होना, पिता पुत्र में समानता होना, या दो दुष्टों में समानता होना। तो देखिए दो सज्जन नहीं होगा यहाँ पर, क्या होगा, दो दुष्ट होगा, क्योंकि नाग और सांप की बात की यहाँ पर। जैसे नागनाथ वैसे ही सांपनाथ, यानी कि दो दुष्टों में क्या है अपने समानता होना। जैसे मान लीजिए कोई चोर है तो दूसरे चोर को देखकर एक तरह से क्या है, मित्रता कर लेंगे, चोर चोर मौसेरे भाई, ये भी अपने क्या है लोकोक्ति प्रचलित है। तो दो दुष्टों में क्या है अपने समानता होना, यानी कि अपने गुण देखकर बहुत सारे मित्रता कर लेते हैं। जैसे आपके भी कोई साथी होंगे, जब आपके गुण मिले होंगे तभी आप घनिष्ठ साथी बने होंगे, ये भी निश्चित है। बिना गुण मिले भी अपने कोई घनिष्ठ साथी नहीं बनता है। तो अपने क्या है, दो दुष्टों में समानता होना एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन इक्कीस है, निम्नलिखित में से सही वाक्य क्या है? शुद्ध वाक्य अपने इसमें से क्या है? वह इसके बावजूद भी आया, वो इसके बावजूद भी आया, वह इसके बावजूद आया, या फिर वो इसके बावजूद आया, आया। क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा अपने, एकदम शुद्ध वाक्य क्या हो जाएगा अपने, वह इसके बावजूद भी आया, ये हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। ये वो, वो वाला नहीं होगा, वह इसके बावजूद आया, आया क्या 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 आएगा अपने, भी आएगा, ये आएगा। तो वह इसके बावजूद भी आया, option A is correct answer. Question बाईस है, निम्न में से शुद्ध शब्द कौन सा है? चिन्ह, चिन्ह, चिन्ह या फिर चिन्ह। क्या हो जाएगा इसका आंसर? देखिए इसकी शुद्ध शब्द अगर बात करें तो चिन्ह किस प्रकार लिखते हैं? ये ची तो अपने ये छोटी मात्रा आती है और ये ह आधा आता है और फिर न आता है, ये आता है अपने। कई बार हम न आधा लिख देते हैं और ह पूरा लिख देते हैं, लेकिन देखिए ची के बाद आगे ह आधा है और न पूरा है इसमें, तो ये इस प्रकार भी लिखा जाता है और इस प्रकार भी लिखा जा सकता है। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है, ये शुद्ध है एकदम। अगला प्रश्न है, किस शब्द में स्वर मात्रा संबंधित अशुद्धि है? किसमें अशुद्धि है अपने? सरोजिनी, गृहिणी, अहल्या या फिर प्रदर्शनी। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? देखिए सरोजिनी बिल्कुल सही बात है, इसको इसी प्रकार लिखते हैं। सरोजनी इस प्रकार लिखा हुआ आ जाए अगर सरोजनी, तो ये अपने गलत होगा। ये शब्द आप अच्छे से याद कर लीजिए, काफ़ी बार पूछा जाता है, तो ये तो एकदम सही है। गृहिणी, गृहिणी की अगर बात करें तो ये भी सही है, इसको भी इस प्रकार लिखा जाता है, ये भी आप ध्यान रखें, ही की मात्रा छोटी और णी की मात्रा बड़ी है, ये भी एकदम सही है। अहल्या ये भी सही है, कहीं कहीं आपको अहिल्या लिखा हुआ मिलेगा, अहिल्या नहीं होगा, अहल्या होगा, ये भी सही है। लेकिन देखिए प्रदर्शिनी नहीं होता है अपने, प्रदर्शनी होता है। क्या होता है? प्रदर्शनी ये होता है यूँ, ये अपने सिनी नहीं आएगा, प्रदर्शनी आएगा ये। तो ऑप्शन चार अपने ये अशुद्ध हैं, बाकी सभी शुद्ध हैं। ऑप्शन डी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। देखिए ये अपने क्या है, गृहिणी है, जैसे अपने ये पृथ्वी, इसको पृथ्वी बोलते हैं, पृथ्वी नहीं बोलते हैं। देखिए प्र किसे बोलते हैं, ये प्र अगर लिखूं मैं, प के बाद अगर ये आ जाए ये मात्रा, तो ये क्या है, प्र है। लेकिन ये मात्रा नहीं आए और ये मात्रा आ जाए तो इसको प्री बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पृथ्वी, क्योंकि ये री का साउंड आता है। ये क्या है अपने, इस री ऋषि वाला का साउंड है ये वाला, तो इसको अपने पृथ्वी बोलते हैं। उसी प्रकार अपने इसको गृहिणी बोलते हैं, ग्रहणी नहीं बोलते हैं, गृहिणी, गृहिणी, गृहिणी। ऑप्शन बी इसमें क्या है, गृहिणी होता है, ये ग्रहणी नहीं होता है। तो आप ध्यान रखें, आप भी आगे से ध्यान रखें, ये पृथ्वी नहीं है, पृथ्वी है, पृथ्वी, ये आप ध्यान रखें। क्वेश्चन चौबीस है, अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है अपने? अशुद्ध वर्तनी रविंद्र, बिल्कुल सही बात है, रविंद्र इसी प्रकार लिखते हैं। आशीर्वाद, ये भी एकदम सही है। देखिए इसमें ये मात्रा यहाँ भी लिखी हुई आ सकती है, तो ये अपने गलत है, यह ध्यान रखें आप, इसमें ये रर्रा है, ये ऊपर वाह के ऊपर आएगा, ये एकदम सही है।
अंत्याक्षरी, अंत्याक्षरी भी एकदम सही है। इसको इस प्रकार भी लिखा जा, जा सकता है, ऊपर बिंदी भी आ सकती है और बिंदी नहीं आए आगे तो आधा न, आधा न, आधा त याक्षरी इस प्रकार भी लिखा जा सकता है। अंत्याक्षरी इसी प्रकार भी लिखा जा सकता है और इस प्रकार भी लिखा जा सकता है। और देखिए सन्यासी की अगर बात करें तो सन्यासी के ऊपर क्या आएगा अपने, स के ऊपर भी अपने बिंदी आएगी और अपने न्यासी इस प्रकार लिखते हैं। तो यहाँ पर ये बिंदी नहीं दे रखी है तो ये अपने अशुद्ध हो जाएगा, बाकी सभी शुद्ध हैं। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन पच्चीस है, माँ ड्यूटी पर है और बच्चा खेल रहा है, यह किस प्रकार का वाक्य है? सरल, मिश्र, संयुक्त या फिर कोई विकल्प नहीं। तो देखिए इसमें ये दो अलग अलग वाक्य हैं, माँ ड्यूटी पर है, बच्चा खेल रहा है और अपने ये योजक शब्द लगा हुआ है, तो ये अपने संयुक्त किया हुआ है, योजक शब्द लगाकर इनको संयुक्त किया गया है, तो संयुक्त वाक्य है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। दोनों एक दूसरे पर निर्भर नहीं कर रहे हैं, स्वतंत्र वाक्य हैं। माँ ड्यूटी पर है और बच्चा खेल रहा है, ये दोनों एक दूसरे से स्वतंत्र हैं और योजक शब्द है तो अपने ये संयुक्त वाक्य हो जाएगा। वहाँ जाओ, ये किस प्रकार का वाक्य है? वहाँ जाओ, निषेधात्मक, प्रश्नवाचक, आज्ञावाचक या अनुरोधवाचक। देखिए अनुरोधवाचक कोई वाक्य नहीं होता है अपने। वहाँ जाओ, इसमें क्या है अपने एक तरह से ऑर्डर दिया गया है, आदेश दिया गया है, तो अपने आज्ञावाचक हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। और देखिए निषेधावाचक किसे कहते हैं, ये भी आप ध्यान रखना चाहें तो रख सकते हैं, जिसमें अपने नहीं का बोध हो, मना करने का बोध हो, जैसे आ, आज तुम खेलने मत जाना, मेरी क्लास नहीं होगी, मतलब जिसमें मना किया गया हो, निषेध किया गया हो, वो अपने क्या होते हैं, अपने निषेधवाचक होते हैं। प्रश्नवाचक आप सभी को बताइए, प्रश्न पूछे वो प्रश्नवाचक वाक्य हो जाएगा। आज्ञावाचक ये हो जाएगा अपने करेक्ट आंसर ऑप्शन सी, जिसमें आज्ञा का भाव हो। क्वेश्चन सत्ताईस है, बद्ध और वृद्ध शब्द युग्म का अर्थ क्या हो जाएगा अपने, क्या हो जाएगा इसका आंसर? घायल बूढ़ा बंदा हुआ और बूढ़ा, अधेड़ बूढ़ा या युवा बूढ़ा, क्या हो जाएगा इसका आंसर? आप भी फटाफट से कमेंट करके बताइए। स्वयं के स्तर भी स्तर पर भी कुछ क्वेश्चन का आंसर देना आप सीखिए। देखिए बद्ध का मतलब क्या है, बंधा हुआ, और वृद्ध का मतलब आप सभी को बताएं बूढ़ा, तो ऑप्शन बी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। बद्ध का मतलब एक तरह से क्या हो गया, आ, किसी चीज़ से बंधा हुआ, वचन बद्ध, जैसे वचन से बंधा हुआ तो बद्ध हो जाएगा अपने एकदम, ये ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है। बात और वात शब्द युग्म का अर्थ क्या है अपने, बात, इस पहली वाली बात का अर्थ क्या होता है अपने, कथन या फिर वचन। देखिए दोनों अर्थ निकलता है, कथन भी निकलता है और वचन भी निकलता है, ये भी सही है। लेकिन देखिए इस वात का अगर देखें तो इस वात का मतलब होता है हवा, वायु, पवन, कई सारे इसके पर्यायवाची मिल जाते हैं। लेकिन आपको ध्यान क्या रखना है, इस बात का मतलब अपने देखिए सेकंड वाली बात है, इसका मतलब बुखार नहीं होता है, तपन भी नहीं होता है, तेज भी नहीं होता है, अपने हवा होता है। और पहले वाली बात का मतलब अपने वचन निकल रहा है, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और कथन और हवा होता तो भी वो सही हो जाता, लेकिन वात का मतलब तो अपने हवा ही होता है, तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है।
क्वेश्चन उनतीस है, अस्तुति गए शब्द का विलोम शब्द चुनिए अपने। इस अस्तुति का मतलब क्या होता है अपने? अस्तुति मतलब किसी की वंदना करना, किसी की बड़ाई करना। तो देखिए याद, प्रशंसा, निंदा या अपकार, तो इसका उल्टा क्या हो जाएगा अपने? वंदना, तो उसकी निंदा हो जाएगी, करेक्ट आंसर। ये इसका उल्टा हो जाएगा। स्तुति का उल्टा क्या है अपने? निंदा। संधि शब्द का सही विलोम शब्द क्या हो जाएगा? इस वीडियो का अंतिम तीसवा क्वेश्चन, इससे आगे भी एक और क्वेश्चन है वैसे। तीसरे क्वेश्चन का क्या है अपने? संधि का क्या हो जाएगा विलोम? विग्रह, ह्रास, सृष्टि या व्यष्टि। तो देखिए संधि का विग्रह हो जाएगा अपने विलोम, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और इस वीडियो का अंतिम क्वेश्चन है, प्रसून का पर्यायवाची शब्द क्या हो जाएगा अपने? इकतीसवां क्वेश्चन, प्रसून का वृक्ष, पुष्प, चंद्रमा या अग्नि। तो प्रसून किसे कहते हैं अपने? फूल को कहते हैं, फूल को, पुष्प को, तो ऑप्शन भी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। पुष्प, कुसुम, प्रसून, फूल, ये सभी प्रसून के पर्यायवाची शब्द हैं, तो ऑप्शन भी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। तो दोस्तों ये थे इस वीडियो के तेईस महत्वपूर्ण क्वेश्चन हिंदी के। Bstc में भी अपने तीस ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आपको पता होगा, और बीस क्वेश्चन अपने इंग्लिश के पूछे जाते हैं। तो देखिए तीस में से आपको कितने क्वेश्चन एकदम करेक्ट आ रहे थे आप कमेंट करके बताइए, और इस पहले क्वेश्चन का आंसर भी आपको कमेंट करके बताना है। और देखिए इंग्लिश के भी वीडियो इस चैनल पर आपको मिल जाएंगे, वो भी आप प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। इंग्लिश के मॉडल पेपर भी आपको मिल जाएंगे। और कई सारे सब्जेक्ट दूसरी जो भी हैं अपने हिंदी, रीजनिंग, राजस्थान जी के, उनके भी आपको कई सारे वीडियो मिल जाएंगे, वो भी जाकर आप देख सकते हैं। तो देखिए इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।